Hello student, के SM Chemistry Classers में आप तक स्वागत हैं बच्चों आज हम बात करेंगे LDHID और KITON के बारे में कि LDHID क्या होते हैं और KITON क्या होते हैं देखिए LDHID जहाँ पर आपको CHO लगा हुआ मिल जाए क्या है? जहाँ पर आपको CHO लगा मिल जाए तो जान जाएगा वो aldehyde है और जहां पर C double band O लगा हुआ मिल जाए वो क्या है? किटोन है C double band O जहां भी लगा हुआ मिल जाए वो क्या है? किटोन है ठीक है? और R क्या है? यह जो R आर देख रहे हैं R है alkyl samu R क्या है? alkyl samu है और इस R की जिगा आप CS3 यूज़ कर सकते है CS3 को कहते है methyl ठीक है C2S5 यूज़ कर सकते है यानि यह हो गया ethyl और आप यहां तक की C3S7 यानि propyl भी यूज़ कर सकते है R ठीक है? तो मैंने बताया कि aldehyde में अगर CHO है यानि aldehyde में C double band O लगा हो मिली जाए तो वो क्या है? ketone है ठीक है? आप दे कितना जाना और R क्या है? यह एलकिल समू है जहां पर R की जगा आप क्या यूज़ कर सकते है CS3 यूज़ लग सकते है C2S5 यूज़ लग सकते है C3S7 लग सकते है CS3 को हम लोग methyl करते है C2S5 को methyl करते है C3S7 को प्रोफिल करते है इतना जान लिया इसके बाद हम जो बात करेंगे उसके बारे में आप देख लीज़े हम बात करेंगे सबसे पहले aldehyde की aldehyde के हम IUPAC को देखेंगे क्योंकि पेपर में क्या होता है UP Board के जाम में कई बारे इस साल की पिछली साल आपके IPSC कूछ ली गई थी तो हम लोग क्या करेंगे किसी चीज़ को छोड़ेंगे नहीं हम लोग हर एक चीज़ को लेते हुए चलेंगे इस साल 30% को कम कर दिया गया है तो मैंने देखा है उसी course को हम लोग उतना नहीं पढ़ेंगे बाकी हम course से related जितना 30% को छोड़के है वो हम लोग पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एल्डिहाइड के एल्डिहाइड नाम करण ठीक है कैसे एल्डिहाइड का नाम करणों का यानि नॉमन प्लेचर तो आप देख लिजे सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर लिख लेंगे सूत्र फिर लिख लेंगे साधार नाम भी मैं आपको इसका बता दूँगा और सबसे नाम और यहाँ पर लिख लेंगे आप लोग आई यू पी ए सी ठीक अब देखिए आपके सामने यह लिखा हुआ है सूत्र एक सूत्र मैंने लिख दिया सी एच ओ ह कैते हैं और इसका इसी नाम कैसे पड़ेंगे बहें दogyजेए यहाँ पर अब देखें आप थोड़ा से दियान दीजे एल्डि हाइड में आपको जहां पर सी catch लगा हुआ मिल जाए वहां पर आप बोल चाल में तो Al बोलेंगे और लिखने में नल आएगा ठीक है जैसे Methenal ठीक है क्या होता है Methenal अल आ रहा है बोलने में अल आ रहा है मगर यही जगा अगर हम लिख रहे हैं मेथ और जहाँ CHO लगा हुआ मिलेगा मैंने कहा है वहाँ पर क्या लगाना है नल तो यह हो गया मेथ है नल ठीक इतना हो गया आगे दिखे आगे क्या होगा आगे यहाँ पर CS3 इसका नाम क्या होता है इसका थरान नाम है इस अच्छी तरीके से देख लिए यह सबसे ज्यादा इस चैप्टर में यूज होने वाला है ठीक है एस्टर्डी हायड का सूत्र भी लेख लिए और सूत्र आपको याद करने के जिरुद नहीं है आपको आपको जब उस सूत्र को दस बाराब लिखोगे जाहिर सी वाते वो त्यार हो जाएगा ठीक है तो यह है एस्टर्डी हायड अब IPC नाम की बात कर लें तो अब अगला देखेंजे यहां पर CS3, CH2, CHO ठीक है इसका नाम है प्रोपेनलडीहाइड क्या बोलेंगे प्रोपेनलडीहाइड ठीक है प्रोपेनलडीहाइड अब देखें आपको कितने कार्बन दिख रहे हैं तीन कार्बन दिख रहे हैं यहां लगा हुआ हो वहाँ नन बोलते हैं तो प्रोपनल तो होगा नहीं तो क्या लिखेंगे यहां प्रोपेनलड यानि तीन कार्बन तो बोले हैं हमने प्रोप और CS3, CH, CO और यह लिखा है record किभर सी करेंगे किया हमेशा यहां रेके जहां पे समू होता है हमेशा नमошुभर हमेशा लिगां संधर मने इस त्भी हमेशाinel दूसरान प्लान और तीक यह हैं तो क्या जोड़ते को कि आप इसको बोलोगे यहांपर आगर ऐफी की हम बात कर ले तो आई उपिय्यंसी में इसको हम यूज करेंगे अई नोय, आउपिकेश्ची में हम ड्यूज्स तो क्या बोलेंगे प्रोपे नल बोलेंगे ठीक है क्या बोल दिया हमने टू पर मेथिल है तो टू मेथिल ठीक है तीन कार्बन है तो प्रोप और ची अचो लगा है तो यह हो जाएगा नल टू मेथिल प्रोपे नल ठीक है इतना हो गया और वैसे इसका नाम क्या होगा स्राण एंक्यां टूने सब्डे के लिए हम एक श्पद यूज करते हैं ऑईसो ठीक है आईसो क्या होगा आपका ब्रसेदलिगाइल प्रसेदलने टीक तो आपने एल्डी हाइट के नॉमन प्लेचर को पढ़ लिया अब हम बात करेंगे किटोन के नॉमन प्लेचर की तो इतना आप स्क्रीन साट ले लिजे आप लोग ले लिया चलिये अब हम लोग बात करते हैं किटोन के नॉमन के लिज चलती है देखें यहाँ पर किटोन के नॉमन के लिचर को देखें इससाथ अगर आपने पिछले वीडियो भी नहीं देखें तो दिस्क्रीप्शन में है और उपर आई बटन पे लिंक आ रहा होगा तो आपको 2021 के यूपी बोर्ट के इंगर में आपको 100% सफलता 80 प्लस 85 प्लस का मैं वादा करता हूं और 10% का वादा में इस दिने करता हूं क्योंकि 10% आपको बुक्स पढ़नी पढ़ेंगी जब तक आप बुक्स नहीं पढ़ोगे तो आपको उतनी नौलेज नहीं होगी ठी है शाथी साथ आप यह भी जानेज़ें कि हिंदी मीडियम के चातुनों के लिए के एरफन कमेश्टी क्लासे सब से बेश्ट है क्योंकि हिंदी मीडियम की ज्यादा यूट्यूब पर नहीं है ठीक है, तो हमारे साथ जुड़े रहे हैं, और बस आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वीडियो शेयर कर दिया करिये, सब्सक्राइब जिसको करना होगा, वो खुदी कर देगा, ठीक है, आप बस शेयर कर दिजे वीडियो को, अब देखे, कि टोन की बात करने, कि टोन का नाम करन कैसे करेंगे, तो देख लिजे, यहाँ पर कि टोन, यहाँ पर सूत्र लिख लिए, यहाँ लिख लो, IPC नाम सिधे लिखेंगे, ठीक है, चनहाँ नाम की ज़àiदा को जरूत है नहीं हम बताके चलेंगे, ठीक है, अब देखे, कि टोन में क्या हूगा, आपके सा इसको कहते हैं एसी टोन क्या करते हैं स्टी आपको लिख रहा है यह है एसी टोन आपकी बात करने तो हमेशा याद रखेगा अगर च्छो लगा होता था तो अब आपको लिखोगे क्या बोलने में तो अल आएगा अब बोल चाल में आएगा ठीक है अब देखे बात करने के हम लोग की टोन के देखें यहां के ते नमबर आप कारवन है एट दो ती तीन कारवन को बोलते हैं प्रो ठीक और सी डबल बान ओ लगा है तो इसको क्या बोलने के प्रो नोन तो होगा निए तो प्राक पाक उपर क्या करने यह इंबात्रा बढ़ाने में तो प्रो पे नोन नहीं समझ में आया तो इस तरह देखे इसको मैं और करके लिख जता हूं चाहों तो नहीं नमबर पे आ रहा है दूसरे नमबर पे तो लिख दिया तोटल कारवन कितने हैं एक दो तीन तीन को बोला प्रो और तो यह हुग यह जाने के नोन तो इस तरह आप जाने के नहीं जाने के आगे देखें आगे क्या होगा अगला देखरें सी है कि रबाल वांड ओप यह चीओं अब इसका तो अपर भगा तो तो नम्री तो को दिया टो तो पिसे कारबन केदे ब करेंब किली एक्तू में viveogn नम्री से कडिम ऊथ्यों प्यूड कराब जा करना बिला कर दो करकिती तो तो नसी निए plastic टिर्च निर्च प्राइव से आफ्यक्ति आफ शेया सी एस टू सी डवल बांड ओ सी एस टू और यह हो गया सी एस थ्री ठीक अब इसका पेस्सी आप कैसे बनाओगे लेकिन नम्बरिंग सी डवल बांड ओ चाहिज इधर से कर लिए आपको दोनों और से समान भूप से बैठेगा तो इधर से कर लेते हैं एक दो तीम चार पांच ठीक तो यह तीसे नम्बर पे सी डवल बांड ओ है तो थ्री लिख दिया और पांच कारवन बोल दिया पैंट इसते कारवन है एक दो तीम चार पांच तो पैंट बोल दिया सी डवल बांड ओ है तो नोन लगा दिया तो यह हो गया पैंटे नोन थ्री पैंटे नोन तो इस किटोन के IPSC को भी जाना चलिए अब हम आगे आपको बताते हैं eldihyde व किटोन बनाने की विद हैडि किटोन ठाले है याप मैं लिए BRI हम कि अधूइ के लिए Gor वह देखें लेखें एल्डी हाइड वंपिटोन बनाने की विद्धी में आप सबसे पहले हडों पर दीजिए यह अकलो पीलों का अक्सी करण अबक्सी करण यह हडिन लालें रहे है अल्कोषोलों का अक्सी करण कि अची कैसे बनाइँ के देखिए कि एसे बनाएंगे तो सबसे पहले आप जब लोगे खांगे तो यहाँ प्रैमारी अल्कोह Nachal के बारे में नहीं जाना है तो जाएए डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है और एल्कोहल को अच्छी तरीकेश पढ़िए तो आपको प्रैमरी सेगंडी डर्स नी भी पता चल जाएगा मैं बहुत सौड में आपर आपको बताना है तो देखिए एल्कोहल में हम क्या लेंगे आपको मान लिए मैथिल एल्कोहल लेगा ठीक है क्या लेलिया मैंने एथिल एल्कोहल लेगे यहाँ पर आइसा करिए इतने भाग को बोलते हैं एथिल क्या बोलते हैं एथिल और ओएच को बोलेंगे एल्कोहल ठीक है आप क्या करेंगे इसको देखनी है आप लोग इसका क्या करेंगे हम इसका क्या करेंगे आक्सी करन करेंगे क्या करेंगे आक्सी करन यानि कौन सा ओक्सीजन यह जब आपको अकेला ओक्सीजन दिब्डे में बंद हुआ मिले तो यह है नौजात ओक्सीजन यह क्या है नौजात ओक्सीजन परमाड़ ठीक है अकेला ओक्सीजन है अगर ओटू लिखा होता तो यह पर्माडू हो जाता खाली O लिखा है यह क्या है पर्माडू है और सबसे बड़ी चीज़ है दिखे क्रिया होगी अमली sodium dichromate की उपस्ति में इसकी उपस्ति में अमली sodium dichromate की उपस्ति में तो यहां पर हो जाएगा Na2Cr2O7 अमली सब्द यूज किया है तो H2SO4 क्या करेंगे जब भी हम अमली सब्द का प्रयोग करेंगे तो यह हो जाएगा H2SO4 अमली क्या है H2SO4 और sodium dichromate का क्या सुद्र होता है Na2Cr2O7 अमली sodium dichromate यह उपस्ति में रहेगा और क्या होगा आपको क्या अंग upon अब लीक्ति कैसा अल्कोल सब्सक्तेस क्या 비साइब क्या सब्सक्राइब आपको क्योन ऊंगने होगा बिश्चास कारिए तो भी अब ने कीकर्णा है अबोड सब्सक्राइब यह ले लेना है total hydrogen होगा 2 और यह oxygen लेकर आपको क्या निकाल देना है HO2O यानि जन देना है आप दिख्वे क्या बचा? CS3 बचा कि यहां क्या बचा? दो hydrogen में से एक निकाल चुक्त हैं तो CH और यह क्या बचा? O बचा थीक है? जो आप यह देखें, जाहां है, हमने क्या कहा था, अजिते हैं, और कैसा अजिते है? आक्सीजन परमाण के साथ कराने पर किसकी उपस्ति में अमली सोडियम डायक्रोमेट की उपस्ति में कराने पर ऐसे टल्डी हाइड हुआ जल प्राप्त होता है ठीक है यह हो गई आपको देखे अपकी टोम बनाना सिखाएंगे लेगे इसका स्कीन सॉट डे लिजे आप अब आपको यहां पर एलडी हाइड माण हम पनाना चिखाएंगे कि टोन के कैसे बनाएंगे देख लिजे टून की की टॉन में क्या होता ही तो Candi होता है देख लिजे इस इताए खी अपने फो फसने वाम पर आपने मिरें ए स्मुर्ण यहाँ हो पर कैसे वड़ाल का क्या अब आप देखोगे यह कैसा अलकोर है है ? सेकंड के ओपर जीरो बन जा है तो जाँएंगे यह सेकंड नहीं अलकोर है आपका ठीक है अब क्या होगा ? यहां पर आप देखोगे इतने भाग को हम लोग कहते हैं आई-सो क्या यूज करते हैं ? आई-सो इसका एक नाम और भी है आईसो टील कारवन का हम में बोल दिया प्रोफिल चा बोल दिया प्रोफिल और ओँच लगा है तो इसको हम लोग बोल दें क्या बोला हमें एलकोहर्ड लगा है तो यह अप देखोगे देखिए यहाँ पर कितने सी यस्ती यूज हो रहे हैं दो यूज हो रहा है, तो ये सपीं इरकोर है, वहाँ से क्या झाले है? धिंकी कुछ हो रहे ह diferencia है ठीक अब इसका क्या कराना है नौजात आक्सिजन परमाड़ है ठीक है जब ब्रैकेट में खाली आक्सिजन बंद हो तो नौजात आक्सिजन परमाड़ हो और तीर के उपन हम देलेंगे अगर हम कहते हैं कि अमली सोडियाम डाइक्रोमेट तो अमली क्या है अब देखें यहां पर यहां पर एक हैटोजन ये और एक हैटोजन ये और एक हैटोजन ये हैटोजन होगे दो हाईटोजन और एक हो देखे आझकनों देखें क्या बं गया यहां क्या है और यह दोनों अपना फट टूक है औरे इडोन क्या हुए बढ़ेंगे तो बान्ड घटें ऐसे आ रिकें तो यहां को सिंगल ऑन्ड है किसी मिदल गया डवल और अब ही मैंने कहाँ जहां को सी डबल वांड ओ लिखा हुआ में जाए वो तो कीटोन होगा और कीटोन में किस तरह बाहितना भाग क्या है यह कीटोन है और यहां CS3 CS3 लिखे हुए तो इसका जो नाम है वो है CS3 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 CS1 वो आपको क्या लिख रहा है यह जो सूत रह वो तो आप इसकी हिंदी कैसे बनाएंगे देख लिखे यहां लिखोंगे आईसो प्रोपिल रिकोहन की क्रिया नौजात ऑक्सिजिन के साथ कराने पर किसके दोरा अमली सोडियम डाइक्रोमेट की उपस्ति में तो क्या प्राप्त होता है मैं किटोन के आम इटाल देता है तो यह तो यह क्या है? ऐसी टोन वा जल राप्त होता है तो इस तरह आपने आज पढ़ा अलडिहाइड वा किकोन बनाने through लेक्टर वन में हमने अलडिहाइड नोडीहाइड और किकोन बताया है लेक्चर टू में हम इसके बहुत तिक गुर्वाला साइनिक गुर्व के बारे में बताएंगे तो आज के लिए के ओल इतना है काफी है जै हिंज जै भारत